पहला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी IUCN red list update के अनुसार मीठे जल की कितने प्रतिशत मछलियाँ विलुप्त होने की ओर हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का right answer option B right होगा। 25% जो है मीठे जल की 25% मछलियाँ विलुप्त होने की ओर है IUCN red list update के अनुसार, ठीक है ना। IUCN red list जानवरों, कवक और पौधों की प्रजातियों के बीच विलुप्त होने के जोखिम का आकलन करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण वैश्विक संस्थान है। सभी के लिए सुलभ यह वैश्विक जैव विविधता स्वास्थ्य के लिए एक महत्वपूर्ण संकेतक के रूप में कार्य करता है। यह प्रजातियों की विशेषता, खतरों और संरक्षणों उपायों के में व्यापक अंतर्दृष्टि प्रदान करता है तथा सूचित कर, सूचित संरक्षण निर्णयों एवं नीतियों को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में कौन UNIDROIT के लिए चुनी गई पहली भारतीय महिला बनी है? तो इस क्वेश्चन का right answer option C right होगा, उमा शेखर, ठीक है ना। उमा शेखर जो है पहली भारतीय महिला बनी है। अब ये क्या, तो सुश्री उमा शेखर ने रोम इटली के रोम इटली में International Institute for the Unification of Private Law, यानी क्या होता है U U N I D R O I T की फुल फॉर्म है, क्या है? International Institute for the Unification of Private Law की गवर्निंग काउंसिलिंग के लिए चुन-, चुनाव के शुरुआती दौर में 59 में से 45 वोट हासिल किए हैं। भारत के लिए एक महत्वपूर्ण अवसर में सुश्री उमा शेखर ने रोम इटली में International Institute for the Unification of Private Law की गवर्निंग काउंसिल में चुनाव के शुरुआती दौर में 59 में से 45 वोट हासिल करके एक उल्लेखनीय जीत हासिल की है। यह ऐतिहासिक जीत न केवल सुश्री शेखर की व्यक्तिगत उपलब्धि का प्रतिनिधित्व करती है, बल्कि 2024 से 28 तक के कार्यकाल के लिए भारत को गवर्निंग काउंसिलिंग में प्रमुखता से ऊपर उठाती है, ठीक है ना। अब इसका UNIDROIT का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर है रोम इटली में। रोम इटली में इसका हेडक्वार्टर है। इसकी स्थापना की बात करेंगे तो इसकी स्थापना 1926 यानी 1926 में इसकी स्थापना हुई थी। इसके प्रेसिडेंट की बात करेंगे तो मारिया चियारा मालगुटी, मारिया चियारा मालगुटी जो है इसके प्रेसिडेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, तीसरा क्वेश्चन, हाल ही में किसे made for India, made for India कृत्रिम एआई का अनावरण किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का right answer B option right होगा, भाविश अग्रवाल। ये है Bhavish Aggarwal. Chat GTP, chat GPT और दूसरे लार्ज लैंग्वेज मॉडल को टक्कर देने के लिए बीते दिन ओला कंपनी के सीईओ भाविश अग्रवाल ने कृत्रिम एआई को लॉन्च किया है। लॉन्च इवेंट में अग्रवाल ने चैटबॉट का एक डेमो वीडियो भी दिखाया है कि यह कैसे काम करता है। अगर आप वो मिस कर दिया है तो हम आपको ये बता रहे हैं कि आप चैटबॉट को खुद मोबाइल पर एक्सेस कर सकते हैं। इस चैटबॉट की खास बात यह है कि यह अन्य चैटबॉट की तरह वेस्टर्न डेटा पर ट्रेन नहीं किया गया, बल्कि ये इंडियन डेटा पर ट्रेन है और रियल टाइम में कोडिंग कर सकता है। ये हैं भाविश अग्रवाल जो कि ओला के सीईओ भी हैं। इन्होंने कृत्रिम एआई का अनावरण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार चालू वित्त वर्ष में भारत का शुद्ध प्रत्यक्ष संग्रह कितने परसेंट बढ़ा है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सी ऑप्शन राइट होगा, तेईस दशमलव चार परसेंट जो है चार, तेईस दशमलव चार परसेंट बढ़ा है। ठीक है ना। चालू वित्त वर्ष में भारत का शुद्ध प्रत्यक्ष कर जो है तेईस दशमलव चार परसेंट बढ़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के सुल्तान तीन दिवसीय भारत यात्रा पर पहुंचे हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन राइट होगा, ओमान। ओमान देश के सुल्तान जो है तीन दिवसीय भारत यात्रा पर पहुंचे हैं। अब ओमान की बात है तो ये है कैपिटल मैप में ओमान, ये है मैप में ओमान। ओमान की कैपिटल क्या है? मस्कट है ओला, ओमान की कैपिटल। करेंसी की बात करें तो ओमानी रियाल जो है यहाँ की करेंसी है। और जो सुल्तान है हैतम बिन तारिक, हैतम बिन तारिक ही जो है भारत की तीन दिवसीय यात्रा पर भारत आए हैं। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, छठवां क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य के 30% से अधिक बच्चों में डेंगू पाया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर राइट होगा ऑप्शन ए राइट होगा, केरल। तो केरल है, ये है मैप में केरल। जो केरल राज्य है आई रिपोर्ट के अनुसार 30 परसेंट से अधिक जो है उनमें डेंगू पाया गया है। अब बात है केरल की, तो केरल के चीफ मिनिस्टर कौन है? पिनरई विजयन। कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम। गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के द्वारा प्रदत्त सेवा मुक्त किए गए जहाज को भारतीय सेना ने भारतीय सेना ने पुनः सेवा में शामिल करेगी? तो इस क्वेश्चन का right answer option C right होगा, मालदीव। मालदीव द्वारा प्रदत्त सेवा मुक्त किए गए जहाज को भारतीय सेवा पुनः सेवा देगी मालदीव। तो अब बात है मालदीव की, तो ये है मैप में मालदीव। ठीक है ना। मालदीव की कैपिटल क्या है? माले। करेंसी क्या है? मालदीवियन रुपया। और प्रेसिडेंट क्या है, कौन है? मोहम्मद मुइज़्ज़ू यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। अब बात है मालदीव को, तो मालदीव से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो क्या बनेगा कि मालदीव ने भारत के साथ हाइड्रोग्राफिक सर्वे एग्रीमेंट ख़त्म करेगा। ठीक है ना, जो हाइड्रोग्राफिक सर्वे एग्रीमेंट था उसको ख़त्म करेगा। भारत सरकार ने मालदीव से 75 भारतीय सैनिक को वापस बुलाने का फैसला भी किया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा स्वदेशी जलवायु पूर्वानुमान प्रणाली विकसित की, विकसित की गई है? तो इस क्वेश्चन का right answer option B right होगा, ऑप्शन बी राइट होगा। I I T, I I T M Pune, I I T M Pune जो कि है जलवायु पूर्वानुमान प्रणाली विकसित करेगी। ठीक है ना। I I T M E S M के नाम से जाना जाने वाला एक अत्याधुनिक पृथ्वी प्रणाली मॉडल यानी ई एस एम पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अंतर्गत भारतीय उष्णकटिबंधीय मौसम विज्ञान संस्थान आई I T M के जलवायु परिवर्तन अनुसंधान केंद्र सी सी आर में स्वदेशी रूप से विकसित किया गया है। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसने I T F विश्व चैंपियनशिप 2023 जीता है? तो इस क्वेश्चन का right answer option C right होगा, उपयुक्त दोनों ने, नोवाक जोकोविच और आय, आयना सबालेंका, ये हैं दोनों जिन्होंने I T F विश्व चैंपियनशिप जीता है। अब बात है I T F, I T F की फुल फॉर्म होती है international tennis federation, international tennis federation. इसकी स्थापना कब हुई थी? 1 मार्च 1913 को, 1 मार्च 1913 को I T F की स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? लंदन में, यूके लंदन में इसका हेडक्वार्टर है। और प्रेसिडेंट की बात करेंगे तो डेविड हैगर्टी इसके प्रेसिडेंट हैं। I T F यानी इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन 1 मार्च 1913 को इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दसवां क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार किस देश ने ई रिटेल बाजार 2028 तक 160 अरब डॉलर को पार करेगा? तो अपना देश है भारत, बी ऑप्शन राइट होगा। भारत जो है ई रिटेल बाजार 2028 तक 160 अरब डॉलर को पार करेगा। अब बात है भारत की, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत ने 2023-24 में रिकॉर्ड इकतालीस हज़ार दस पेटेंट कराए हैं, ठीक है ना। भारत को लगातार तीसरे तीसरी बार AIDB की अध्यक्ष चुना भी गया है। भारत ICC के तीनों फॉर्मेट में नंबर वन बना है। मलेशिया ने भारतीय नागरिकों को वीज़ा मुफ्त प्रवेश की अनुमति भी दी है। भारत सोशल मीडिया के लिए सख्त आयु सत्यापन योजना बना रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ग्यारहवा क्वेश्चन है, हाल ही में सत्रह सत्रहवें रयान अंतर्राष्ट्रीय बाल महोत्सव 2023 का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो इस क्वेश्चन का right answer option C right होगा, नई दिल्ली में। नई दिल्ली में सत्रहवें रयान अंतर्राष्ट्रीय बाल महोत्सव 2023 का उद्घाटन हुआ है। रैन ग्रुप ऑफ स्कूल ने नई दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम में लेट्स हैव फन थीम के साथ रयान इंटरनेशनल चिल्ड्रन फेस्टिवल 2023 के सत्रहवें संस्करण का समापन हो गया है। इससे पहले 13 दिसंबर 2023 को गर्व के साथ कार्यक्रम का उद्घाटन किया गया है, ठीक है ना। इसकी आपको थीम भी याद रखनी है, इंपॉर्टेंट थीम है जो है let's have fun, let's have fun इसकी थीम है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, बारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में आईएमएफ ने आईएमएफ किस देश को अर्थव्यवस्था को स्थिर करने के लिए तैंतीस दशमलव सात करोड़ रुपए देगा, तैंतीस दशमलव सात करोड़ डॉलर देगा? तो इस क्वेश्चन का right answer C option right होगा, श्रीलंका को, ठीक है ना। श्रीलंका देश को अर्थव्यवस्था को स्थिर करने के लिए तैंतीस दशमलव सात करोड़ डॉलर देगा कौन? आईएमएफ। किसको देगा? श्रीलंका को। अब श्रीलंका की बात है तो कैपिटल क्या है? कोलंबो और श्री जयवर्धनेपुरम कोटे, दो कैपिटल है श्रीलंका की, कोलंबो और श्री जयवर्धनेपुरम कोटे। करेंसी क्या है? श्रीलंकन रुपया। प्रेसिडेंट कौन है? रनिल विक्रमसिंघे। प्राइम मिनिस्टर कौन है? दिनेश गुणवर्धना इसके प्रेसिडेंट है। अब किसने की है? आईएमएफ।
आईएमएफ, अब बात है आईएमएफ की, तो इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? International monetary fund. International monetary fund इसकी स्थापना कब हुई थी? 27 दिसंबर 1945 को। 27 दिसंबर 1945 को इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ है? वाशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है, अमेरिका में इसका हेडक्वार्टर है। एमडी कौन है? मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? क्रिस्टलिना जॉर्जिया इसकी एमडी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, तेरहवां क्वेश्चन है, हाल ही में हाल ही में आईएसबीआई की रिपोर्ट के अनुसार कब तक महिला मतदाताओं की संख्या पुरुषों से अधिक हो जाएगी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन, ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बी ऑप्शन राइट होगा 2029 तक। 2029 तक महिला मतदाताओं की संख्या पुरुषों से अधिक हो जाएगी एसबीआई की रिपोर्ट के अनुसार, ठीक है ना। अब बात है एसबीआई यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना कब हुई थी? एक जुलाई, इसकी स्थापना कब हुई थी? एक जुलाई 1955 को। एक जुलाई 1955 को इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। और इसके गवर्नर कौन, ए, सॉरी, इसके चेयरमैन कौन है? चेयरपर्सन इसके कौन है? दिनेश कुमार इसके चेयरपर्सन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हाल ही में किस देश ने 33 देशों के नागरिकों के लिए वीज़ा आवश्यकता को समाप्त कर दिया है? तो इस क्वेश्चन का right answer option B right होगा, ईरान। ये है मैप में ईरान, जो कि 33 देशों के नागरिकों के वीज़ा के लिए आवश्यकताओं को समाप्त कर दिया है। अब बात है ईरान की, तो इसकी कैपिटल क्या है? तेहरान। प्रेसिडेंट कौन है? हसन रूहानी। और करेंसी क्या है? ईरानी रियाल इसकी करेंसी है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पंद्रहवा क्वेश्चन है, हाल ही में आईएनएस कदमत लंबी दूरी के ऑपरेशन के लिए कहाँ पहुंचा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सी ऑप्शन राइट होगा, फिलीपींस। ये है मैप में फिलीपींस, मैप में कहाँ ये है फिलीपींस, आपको ये दिखेगा, ये है मैप में फिलीपींस, ठीक है ना, मैप में फिलीपींस। अब बात है फिलीपींस, तो इसकी कैपिटल क्या है? मनीला। करेंसी क्या है? फिलीपींस पैसो। प्रेसिडेंट कौन है? रेडियो दोतेरे इसके प्रेसिडेंट है, ठीक है ना। वर्तमान में चल रही लंबी दूरी ऑपरेशन की तैनाती के लिए एक हिस्से के रूप में आईएनएस कदमत 22 दिसंबर 2023 को फिलीपींस की राजधानी मनीला पहुंची है, ठीक है। आईएनएस कदमत अपने तरह का दूसरा युद्धपोत है जिसका निर्माण देश में किया गया है। यह युद्धपोत फिलीपींस के साथ नौसैनिक अभ्यास भी करेगा, ठीक है ना। तो आशा करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने उन दोस्तों को शेयर करें जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी। हमारे Instagram page critical study three one को भी आप फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।